इस वीडियो के अंदर मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ बैटल थ्रू the heaven के एपिसोड 90 के प्रीव्यू को। तो जैसा कि आपने लास्ट एपिसोड के अंदर देखा था कि हमें जियान एक नए रूप के अंदर दिखाई दिया था जो कि सेंट्रल प्लेन के लिए रवाना हो चुका था, मगर वो जल्दी सेंट्रल प्लेन के लिए जाना चाहता था। इस वजह से वो वोर्महोल का यूज करता जो कि होराइजन सिटी के अंदर था। मगर जब जियान वहां पर पहुंचते तो उसे पता चलता है जो वोर्महोल है वो अभी के लिए खराब है और इसी वजह से लूकलैंड डाउजोंग लेवल की वॉरियर को ढूंढा था उसे रिपेयर करने के लिए। इसी वजह से जो लिटिल फ्री डॉक्टर होती है वो हेल्प करती है वोर्महोल को सही करने के लिए और फिर जियान हो जाता है तैयार सेंट्रल प्लेन के लिए जाने के लिए। और फिर इसके बाद क्या होता है वो हमें प्रीव्यू के माध्यम से पता चलता है, जहाँ पे फर्स्ट सीन के अंदर हमें दिखाया जाता है जहाँ पे जियान और लिटिल फ्री डॉक्टर दिखाए जाते हैं जो कि स्पेस बोट के सामने खड़ी हुई होती है और वो अभी के लिए वोर्महोल के अंदर ट्रेवल कर रहे होती है। मगर वो अभी के लिए स्पेस बोट के सामने टाइटेनिक का पोज मारने के लिए नहीं खड़े थे, बल्कि वो स्पेस बोट को चला रहे होते क्योंकि उस बोट को चलाने के लिए जियान और लिटिल फ्री डॉक्टर अपनी दुईकी को डाल रहे थे उस क्रिस्टल के अंदर जो कि बोट के अंदर बना था। और ऐसी जियान को कंटिन्यू बीस दिन तक सफर करना जिसके बाद वो सेंट्रल प्लेन पहुंच पाएगा। और इतना लंबा सफर होने की वजह से जो छोटा पैकेट होता है वो काफी ज्यादा बोर हो रहा होता है, मगर तभी अचानक से उस वोर्महोल के अंदर कुछ गड़बड़ी आ जाती है और इस वजह से जो छोटा पैकेट होता है वो ऊपर से नीचे लुढ़का हुआ चला जाता है और पूरी बोट हिलने लगती है। तो सिलेन उन लोगों को बताती है कि इस तरीके का डिजास्टर वोर्महोल के अंदर कभी कभार आ जाता है और इस वजह से वहाँ पे काफी सारे होल हो जाते हैं और उनमें से बड़े बड़े पत्थर आ जाते हैं। और ऐसे ही हमें कुछ नेक्स्ट प्रीव्यू के सीन के अंदर देखने को मिलता है जहाँ पे जो स्पेस बोट होती है जियान की वो जाकर एक बड़े से पत्थर से टकरा जाती है। इस वजह से स्पेस बोट बहुत ही बुरी तरीके से डैमेज हो जाती है। और यहाँ पे जो लिटिल फेट डॉक्टर और जियान होते हैं वो अभी भी उस बोट को चला रहे होते हैं और अपनी दुईकी को डाल रहे होते हैं, क्योंकि अगर उन्होंने एक बार बोट को रोक दिया तो उनकी जो मुसीबत है वो और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। और साथ ही जो लिटिल फेट डॉक्टर को बताता है कि अभी के लिए जो बोट है वो ऑटो पायलट पर है, जिसमें अभी के लिए सेंट्रल प्लेन का रास्ता सेव है। इस वजह से अगर उसके सामने कुछ भी आ जाता है तो वो जाकर सीधा उससे टकरा जाएगी और इसी वजह से मुझे बाहर जाकर इसे अपने हाथों में लेना होगा। और इसी वजह से हमें प्रीव्यू के इस सीन के अंदर देखने को मिलता है जो जियान होता है वो उस बोट से वहां से चला जाता है और इसी के साथ ये सीन कट हो जाता है। मगर मैं आप लोगों को बता देता हूँ और अगर आपको और भी इधर डिटेल में देखना तो आप लोग मेरी कल नोवेल की वीडियो को देख सकते हो। और इन पे हम लोग अभी के लिए प्रीव्यू के ऊपर आए तो जो जियान होगा उस बोट को बचाने के लिए उस बोट से बाहर आ जाएगा और सीधा कॉन्टेक्ट कर लेगा स्पेस के साथ, जिस वजह से वो बहुत ही बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाएगा और अपने दोस्तों से बिछड़ जाएगा और जाकर रेगिस्तान के अंदर बेहोशी की हालत में गिरेगा जाकर। और इन पे हम लोग आए प्रीव्यू के नेक्स्ट सीन के ऊपर तो हमें एक काफियाना दिखाया जाता है जो कि उसी रेगिस्तान से गुजर रहा होता है जहाँ पे जियान अभी के लिए बेहोश पड़ा था। और जब इन लोगों की नजर जियान के ऊपर पड़ेगी तो ये लोग जियान को उठाकर अपनी गाड़ी के अंदर डाल लेंगे और उसका इलाज करेंगे। और फिर हमें प्रीव्यू के नेक्स्ट सीन के अंदर एक लड़की दिखाई जाती है जो कि इस काफियाने की लीडर थी जिसका नाम हेंजुई है। और अभी के लिए रात होने की वजह से इसने अपने काफियाने को एक जगह पे रोक दिया था जहाँ पे जियान सबसे पहले इससे मिलेगा और अभी के लिए जो जियान की हालत होगी वो थोड़ी सी सही हो जाएगी। इस वजह से जो हेंजुई होगी वो जियान के ऊपर भड़क जाएगी और बोलेगी भले ही तुम्हारी हालत अभी के लिए काफी ज्यादा खराब है मगर तुम्हें फिर भी काम करना पड़ेगा। और अभी के लिए जो पूरा काफियाना होगा उसे जियान की पावर का बिल्कुल भी आइडिया नहीं होगा। वो सभी लोग जियान को एक दादा सी लेवल का वॉरियर समझ रहे होंगे। और भी हम लोग नेक्स्ट सीन किया तो सुबह हो चुकी होती है और उनका काफियाना फिर से हैन क्लैन के लिए आगे बढ़ चुका था। मगर तभी जो हेंजुई होगी वो सभी को वार्न कर देगी क्योंकि उनका जो काफियाना वो पहुंच चुका है डीमन शेख शामिन के इलाके के अंदर जो कि एक काफी खतरनाक मैजिकल बीस्ट है। तभी जो हेंजुई का काफियाना होता है उसके ऊपर काफी सारे स्नेक हमला कर देते हैं, क्योंकि यहाँ के जो भी स्नेक है वो सभी की सभी बातें मानते हैं डीमन शेख शाओमीन की। तभी वो भी उन लोगों के सामने आ जाएगा और उनके ऊपर हमला कर देगा। और वो अभी के लिए देखने में आधा इंसान आधा जानवर लग रहा होता है, क्योंकि उसने अपनी पावर को बढ़ाने के लिए एक टीयर सिक्स की पिल को खाया था, जिस वजह से उसकी हालत ये हो गई। और यहाँ पे जो सभी स्नेक होते हैं वो हमला कर देते हैं हैंजो की काफियाने के ऊपर, तो वो लोग भी अपनी तलवार से उनके साथ फाइट करने लगते हैं, मगर वो इतने ज्यादा पावरफुल नहीं है जो उन स्नेकों को बहुत ही आसानी से हरा पाए, क्योंकि उनका अभी के लिए जो लेवल है वो दाउसी और दादाउसी जीतता है। और यहाँ पे जो डीमन शेख शामी होगा वो हमला कर देगा हैंजोई के ऊपर, क्योंकि हैंजोई ने उसके ऑफर को मना कर दिया था, जो कि इस आधे से जानवर के साथ संबंध बनाने का था। और वो इसी वजह से इतना ज्यादा भड़का हुआ होता है और वो मारने के लिए जा रहा होता है, क्योंकि जो हैंजोई थी वो अभी के लिए सिर्फ एक डाउविंग लेवल की वॉरियर थी और यहाँ पे ये एक डाउ वांग का वॉरियर। मगर तभी एक बग्गी के अंदर बैठा हुआ होता है जख्मी जियान, जो कि अभी के लिए अपनी देखी को रिकवर कर रहा होता है और उसे भी ये सब चीज महसूस हो जाती है, इस वजह से वो अपनी आंखें खोल लेता है। मगर इसी के साथ ये प्रीव्यू यहीं पे खत्म हो जाता है। मगर मैं आप लोगों को फिर भी बता देता हूँ इसके आगे क्या होता है। जहाँ पे जिन अपनी बग्गी से बाहर भी नहीं निकलेगा, मगर उस जानवर की डर के मारे सुसु निकल आएगी। और ऐसा क्या होगा जिस वजह से ये सब होगा वो तो आप लोगों को नोवेल की वीडियो के अंदर ही पता चलेगा। मगर अभी के लिए आप लोग मुझे ये बताइए, आप छोटा पैकेट बड़ा धमाका मतलब जिया या फिर लिटिल फ्री डॉक्टर, इन दोनों में से आप किसको मिस करेंगे सबसे ज्यादा? क्योंकि अब ये दोनों काफी लंबे टाइम तक हमें बैटल थ्रू the heaven के अंदर देखने को नहीं मिलने वाली है। और यहीं पे मैं अपनी बात करूं तो मैं तो मिस करूंगा छोटे पैकेट को, क्योंकि वो इकलौती थी जो बैटल थ्रू the heaven के अंदर कॉमेडी को ऐड कर रही थी, अब तो वो भी चलेगी। और अगर आप लोग चाहते हो कि मुझे इनके ऊपर वीडियो बनानी चाहिए तो वो मुझे आप लोग कमेंट के अंदर बताना। और अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतनी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।